हुआ है जिके SSB पोस्ट पॉस्पूंद ओल इट्स एक्जाम आज यू आल नो जिके SSB केम आउट विद इस अड्वांस नोटिस ऑन 33 अफ ट्विटी ट्विटी टू राइट यह जो नोटिस आया था पहले अड्वांस नोटिस का यह तीस तीन और बाइस में इसी साल आया था जिसमें जो पैंडिंग एक्जाम रहते थे जेके SSB के कुछ वो सारे एक्जाम की क्या थी अड्वांस नोटिस आया था जैसे आप देख सकते हैं यहां पर 18 अफ में से यह एक्जाम शुरू होने जाने थे राइट तो जेके SSB ने सारे जितने भी एक्जाम होने वाले थे यह आप देख सकते हैं यहां पर जुनियर लाइब्रेजिन रिसर्च असिस्टेंट होटी कल्चर राइट उसके बाद असिस्टेंट स्टेर्मेंट टेबल बॉय और में जो इसमें ए रहा था बड़े एक्जाम थे राइट बड़ी पोस्ट के लिए वह आपके यहां पर एक्जाम थे एक तो इंस्पेक्टर का और एक सब इंस्पेक्टर राइट यह होने जा रहा था एक 12th of June और 26th of June को होने जा रहा था and the most important exam जो था वो था हमारा पटवारी का जेके एससबी किसका जेके एससबी पटवारी and election assistant जो की 17th of July को होने जा रहा था उसके बाद जेके एससबी यह कल ही notice आया है जेके एससबी का जिसमें उन्होंने क्या बोला है कि जितनी भी advance notice था regarding conduct of written examination उसको withdrawn कर दिया गया है right withdrawn कर दिया गया है और उसके बाद यहां पर लिखाया था कि जो dates and written examination की वो shall be notify की जाएंगी right in future ने तो इसके जो main reason है सबसे पहला reason तो मैं आपको बता दूं कि यह जो exam जो है वो postponed कि हूए है क्योंकि जो chairman है आपको सबको पता ही है कि खाली जांगी जिन्होंने बहुत ही अच्छा काम करके गिये हैं वो बहुत बड़े exam उन्होंने conduct करवा दी हैं selection list means की list जो है वो बन चुकी है वो जल्दी ही उनके result भी आ जाएंगे राइट तो एक तो जो chairman अभी ने आए है राइट उनको थोड़ा सा time लगेगा मिस्टर शर्मा जो ने चेर्मेन आया है जेकेस असबी को उनको थोड़ा सा भी time लगेगा जो काम है जेकेस असबी का उसको थोड़ा सा समझने के लिए एक तो main reason यह है और second जो main reason है आपको पता है पता है कि जो के केस का राइट तो GKS का जो आप सबी को पता है कि exam जो है prelims का right वो prelims का exam जो है आपका 26th of June को होने जा रहा है right 2022 तो second reason ये भी है कि prelims exam जो है June में होने जा रहा है तो जो main बड़े exam थे जैसे मैंने आपको बताया inspector का right inspector का उसके बाद sub inspector excise की बात हो रही है हम पर right sub inspector उसके बाद पत्वारी election assistant के जो exam है ये भी बड़े exam है तो इसलिए ये second reason भी है इसका कि prelims का exam है और prelims सा exam जो है वो as per schedule ही किया जाएगा result भी मेंन का आने वाला है तो third जो इसका possible reason है तो third reason तो third possible जो reason है इसका वो reason किया है कि जितने भी अभी पहले paper हो चुके हैं चाहे वो junior आपका statistical assistant हो sub auditor का paper हो आपका junior assistant का हो account assistant का हो civil service हो तो वो सारी अब final selection list आएंगी complete हो जाएगा और सबसे बड़ा जो है आपका JK police sub inspector का इसका भी result जो है इस हफते आपका आजाएगा JK police sub inspector का और JK police sub inspector का जो third reason इसमें है कि उसका physical भी जो है आपका एक महीने के अंदर मंद की एक महीने का आपको time दिया जाएगा तो most probably chances है कि इसका physical जो है आपका June मंद में हो जाएगा तो ये reason भी है इसका third reason तो JKS भी जो है written examination जो है इसका जो fresh dates है वो लेके आ जाएगी उससे पहले अब सारी जो है selection list आपकी बहुत ही जल्द आ जाएगी जैसे आपको पता है junior assistant की document verification complete हो चुकी है अब जो है आपकी account assistant की account assistant की जो है वो document verification शुरू हो चुकी है तो पहले आपकी account assistant की जो है selection list आएगी फिर जैसे की selection list आएगी क्यूंकि account assistant की बहुत सारे बच्चे जो है वो जैसे आपके junior assistant में भी qualify कर रहे हैं तो जैके ऐसस भी doubling नहीं करेगी इस बार राइट doubling in the sense पहले जिसका grade पे जादा उसी की selection इस आएगी फिर उससे निच्चे वाले की क्यूंकि जितनी waiting होगी तो वो क्या होती जाएगी साथ साथ में ही clear होती जाएगी जो की जैके ऐसस भी इस बार यह अच्छा काम कर रही है राइट तो यह इसके possible reason थे और आपको stress लेने की जूरत नहीं है गाइस आप क्या है कि अपनी अपनी preparation को continue रखे राइट preparation को ना चोड़ें stress ना होए क्योंकि exam जो है exam जो है बोला गया है कि most possible chances have tentative date दी है 26 जून को और tentative date है तो 26 जून को यह हो भी सकता और नहीं भी हो सकता राइट but most chances है कि 26 जून को GKS जो है GKS का paper जो है conduct prelims का ज़रूर कर देगी राइट सो यह reason थे और अगर आपको फिर कोई doubt है कुछ भी doubt है तो इस वीडियो को comment section में जुरूर करें और वीडियो को like करें share करें और चैनल को subscribe करें राइट so thank you for watching have a nice day